हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम अपने chapter synthetic fibres and plastics का सेकेंड मेजर पार्ट डिस्कस करेंगे and that is plastics. Previous sessions में हमने इस चैप्टर के फर्स्ट मेजर पार्ट को डिस्कस किया है, हमने Synthetic Fibres को डिस्कस किया है। हमने टोटल चार टाइप के Synthetic Fibres देखे थे, rayon, nylon, polyester and acrylic fibres. इन सभी फाइबर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, क्वालिटीज़ क्या होती हैं, वो हमने डिस्कस किया और कहाँ इन Synthetic Fibres को किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है और कैसे ये हमारे नेचुरल फाइबर से बेटर होते हैं, ये सारी बातें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अपने प्रीवियस सेशंस में। और आज के इस सेशन से हम स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर का सेकेंड मेजर पार्ट जो कि है plastics. तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पर हम बात करेंगे plastics के ऊपर। अब देखो, प्लास्टिक एक ऐसा मटेरियल है जो कि हम सब यूज़ करते हैं, मैं भी यूज़ करती हूँ, आप भी करते होंगे। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक दिन करते हैं, डेली बेसिस पे हम किसी ना किसी फॉर्म में प्लास्टिक के आइटम्स को या प्लास्टिक आर्टिकल्स को जो है यूज़ करते हैं। ऐसा नहीं होता कि आज हमने कोई प्लास्टिक का you know article या आइटम हमने यूज़ किया है, फिर कल नहीं किया, परसों किया या एक हफ्ते बाद किया, ऐसे नहीं होता। हम डेली बेसिस पे जो है ना प्लास्टिक की बनी हुई चीज़ों को, प्लास्टिक आइटम्स को यूज़ करते ही करते हैं। The moment you wake up, जैसे ही आप सुबह सो कर के उठते हो, तुरंत से जो है ना प्लास्टिक आइटम्स को हम यूज़ करना शुरू कर देते हैं। कैसे? तो सबसे पहले तो हम सुबह सो कर के कैसे उठते हैं? जब हमारी अलार्म क्लॉक बजती है, बिना अलार्म के हम सो कर के नहीं उठ पाते हैं ना। तो अगेन सुबह सो कर के उठे, कैसे उठे? अलार्म क्लॉक बजी, तो अलार्म क्लॉक को सबसे पहले बंद किया, तो वो अलार्म क्लॉक किस चीज़ की बनी हुई है? प्लास्टिक की तो बनी है। तो वो क्या हो गया, अपना सबसे पहला दिन का सबसे पहला यूज़ करने वाला प्लास्टिक आइटम। फिर इसके बाद में सुबह सो कर के उठ गए, अब हम क्या करेंगे, अब हम अपने टीथ ब्रश करेंगे। कैसे करेंगे? तो टूथब्रश की हेल्प से, है ना। तो जो हमारा टूथब्रश है वो क्या है, वो भी तो एक पार्ट, एक प्लास्टिक का आइटम ही है। उसके ब्रिसल से लेकर के उसका जो हैंडल होता है जिसको आप पकड़ते हो, वो दोनों ही चीज़ें किसकी बनी होती हैं, प्लास्टिक की ही बनी होती है। फिर इसके बाद में हम क्या करते हैं, हम जो है ब्रेकफास्ट करते हैं, ठीक है। ब्रेकफास्ट के लिए जो हम प्लेट यूज़ करते हैं, जो बोल यूज़ करते हैं, अगेन वो किसका बना होता है, प्लास्टिक का बना होता है। फिर इसके बाद में हमको स्कूल जाना होता है, स्कूल जाने के लिए हम क्या करते हैं, अपना बैग रेडी करते हैं। रेडी कैसे करेंगे, बुक्स वगैरह रख लेंगे। इसके बाद में बात आती है पेंसिल बॉक्स की, तो हमारा जो पेंसिल बॉक्स है वो किसका बना है, अगेन प्लास्टिक का बना है।
स्कूल जाने के लिए मम्मा जो है ना टिफ़िन पैक करती हैं, तो आपका जो टिफ़िन पैक, जो टिफ़िन बॉक्स है या जो लंच बॉक्स है वो किसका बना है? अगेन प्लास्टिक का बना है। फिर इसके बाद में वाटर बॉटल्स भी हम लेकर के जाते हैं, वाटर बॉटल्स भी किसकी बनी होती हैं? प्लास्टिक की ही बनी होती है। फिर इसके बाद में हम स्कूल गए, स्कूल गए तो हमने जो है ना पढ़ाई करी, हमने जो है अपनी नोटबुक्स में लिखा। लिखते कैसे हैं? तो पेन की हेल्प से लिखते हैं। पेन किसका बना है? अगेन प्लास्टिक का बना है। फिर इसके बाद में पढ़ाई वगैरह करके हम अपने घर वापस आ जाते हैं। अब घर आकर के जो है हमको प्यास लगी तो हमने सोचा कि कुछ you know ठंडा पिया जाए। तो ठंडा पीने के लिए हमने क्या किया, रेफ्रिजरेटर खोला। तो हमने जो रेफ्रिजरेटर अपने घर में रखा हुआ है वो भी क्या है, एक प्लास्टिक आइटम ही है, प्लास्टिक का ही एक बना हुआ आर्टिकल है, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने क्या किया, हमने सोचा कि चलो ठंडा पी ही रहे हैं तो थोड़ा सा और जो है ना बिंज वॉचिंग करते हैं किसी अपने फेवरेट वेब सीरीज़ की, तो हम अपनी टीवी चला करके बैठ गए। तो आपके घर में जो टीवी है वो भी क्या है, एक प्लास्टिक आइटम ही है। तो ये जो लिस्ट है ना प्लास्टिक आइटम्स की जो कि हम डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं, ये एंडलेस है। हर कहीं आपको प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ें दिखाई देंगी अपने अराउंड, ठीक है। हम इतना यूज टू हो गए हैं प्लास्टिक आइटम से कि कहीं ना कहीं you know हम रियलाइज़ करना ही छोड़ देते हैं कि भाई ये भी प्लास्टिक का है, ये भी प्लास्टिक का है, ओ माय गॉड कितना सारा प्लास्टिक हम यूज़ करते हैं। बट सच तो यही है, ऐसा नहीं है कि ये आप ही की बात है या किसी एक पर्सन की बात है या एक किसी फैमिली की बात है, सबके साथ यही है। हमारे घर में भी, मेरे घर में भी कई सारे प्लास्टिक के आइटम्स हैं। मैंने आपको बोला ना कि हम इतना यूज़ टू हो गए हैं प्लास्टिक आइटम्स के साथ कि हमको पता ही नहीं चलता है कि हम डेली बेसिस पे कितने सारे प्लास्टिक आइटम्स को यूज़ करते हैं, कहाँ कहाँ जो है ना प्लास्टिक प्रेजेंट है हमारे अराउंड। चलो, we use a large number of articles और things made of plastics in our everyday life. सही बात है बिल्कुल। Some of the articles made of plastics which are used by us in our everyday life are plastic bags, यानी कि वही पॉली बैग्स हमारे होते हैं। शॉपिंग पे गए हैं भाई, आजकल तो फिर भी पॉल्यूशन ज़्यादा हो रहा है, है ना, लोगों में इतनी अवेयरनेस आ रही है कि भाई पॉलीथीन यूज़ करना जो है ना अच्छी बात नहीं है। तो पहले तो लोगों को बोला गया था कि भाई आप अपने घरों से जब भी शॉपिंग के लिए जाते हो तो पॉलीथीन बैग्स जो है ना लेकर के मत जाओ, आप कपड़े का बैग लेकर जाओ, है ना, आप पेपर बैग वगैरह लेकर के जाओ। फिर इसके बाद में हुआ क्या कि कुछ लोग तो इस बात को माने कि हाँ सही बात है, हम अपने घर से अपना खुद का जो है ना शॉपिंग बैग लेकर के जाएंगे, दुकान वाले से नहीं बोलेंगे, शॉपकीपर से नहीं बोलेंगे कि हमको जो है ना पॉली बैग दो या पॉलीथीन दो। लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी थे जो नहीं माने, उनको तो ये है कि कौन घर से लेकर के जाए, शॉप में जाएंगे शॉपिंग करेंगे और वहीं से जो है ना पॉली बैग्स लेकर के आ जाएंगे। फिर इसके बाद में शॉपकीपर्स को बोला गया कि भाई आप अपनी शॉप्स में जो है ना पॉलीथीन बैग्स रखो ही मत। तो जब आप रखोगे ही नहीं तो जब आपके पास कस्टमर आएंगे ख़रीदने के लिए तो आपको उनको बोलना पड़ेगा कि आप सामान लेकर के जा सकते हो, लेकिन आपको अपने घरों से अपने लिए जो है ना कैरी बैग्स लेकर के आना पड़ेगा, पेपर बैग या कपड़े का हुआ, कपड़े का बना हुआ बैग आपको लेकर के आना पड़ेगा, क्योंकि हमारा हमारी शॉप पे जो है पॉलीथीन Available नहीं है, हम उसको नहीं बेचते हैं, ठीक है। तो ये जो स्टेप लिया गया गवर्नमेंट के द्वारा, शॉपकीपर्स ने जो माना है ये बात, तो ये काफ़ी यू नो काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद रहा। तो क्योंकि लोग तो मानते नहीं हैं, अब अगर आप किसी को मजबूरी कर दोगे कि शॉप पे मिल ही नहीं रही तो घर से लेकर के जाना पड़ेगा ना। तो पॉलीथीन बैग्स हम यूज़ करते हैं, वाटर बॉटल्स हम यूज़ करते हैं, बकेट्स यानी कि बाल्टी हमारे, है ना, rugs, water tanks, water pipes, ball point pen, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब हम पढ़ाई करते हैं, लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, पेन से लिखते हैं। फिर कोम्स, स्कूल जाने के पहले कंघी भी तो करनी पड़ती है, बाल भी तो बनाने पड़ते हैं, तो बाल बनाने के लिए जो हम कोम वगैरह यूज़ करते हैं वो भी क्या है, प्लास्टिक का ही बना होता है। Toothbrushes, toys, shoes, tea strainers, चाय पत्ती मतलब चाय को छानने वाली जो वो होती है ना, छिलनी जिसको हम कहते हैं, छलनी जो भी है, उसको वो टी स्ट्रेनर्स की यहाँ पे बात हो रही है। Cups, plates, chairs, tables, insulation of electric wires. In fact हमारे जो बिजली के जो तार हमारे घरों में लगे रहते हैं, इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो हम यूज़ करते हैं अपने घरों में, उसके ऊपर आपने देखा होगा यू नो रेड कलर का वायर, ग्रीन कलर का वायर, येलो कलर का वायर। तो ये जो कलर आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, तो जो इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं वो मेटल्स के बने होते हैं, तो उनके ऊपर जो है कोटिंग की जाती है, उसको आप इंसुलेशन की कोटिंग भी बोल सकते हो, ताकि कभी आप गलती से आ, किसी तार को छू लो तो आपको करंट ना लगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिकल वायर्स होते हैं उसमें करंट तो फ्लो होता ही है। तो अगर हमने एज इट इज़ जा करके मेटेलिक वायर्स को जिसमें करंट फ्लो हो रहा है उसको छू लिया तो करंट लग जाएगा। तो इसके लिए क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल वायर्स के ऊपर एक इंसुलेशन कोटिंग बना देते हैं, ठीक है। और ये इंसुलेशन कोटिंग किसकी बनी होती है, अगेन प्लास्टिक की बनी होती है, ठीक है। तो अलग अलग कलर की होती है, रेड होती है, येलो होती है, ग्रीन होती है, ब्लैक भी होती है। फिर इसके बाद में क्या बोला गया है, covers of electric switches, plugs, sockets and bulb holders. तो आप देख सकते हो कि जो लिस्ट है वो एंडलेस है। Some of the parts of radio, television, refrigerator, cars, buses, trucks, scooters, trains, aeroplanes, ships and spacecrafts are also made of various types of plastics. The list of things of plastics are uh, used in homes, transport and industries is endless. जैसे कि मैंने आपको बोला कि इतनी लंबी लिस्ट है कि कहाँ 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 आप प्लास्टिक को देख सकते हो, उसको एक लिस्ट में जो है ना मेंशन करना बहुत डिफिकल्ट है। The list of things of plastics, अच्छा ये वाला पॉइंट हो गया है। Plastic articles are available in all shapes and sizes, ठीक है। हर किसी शेप में, हर किसी साइज़ में जो है ना आपको प्लास्टिक के आर्टिकल्स मिल ही जाएंगे। आपको पेन के शेप में भी प्लास्टिक आर्टिकल्स मिलेंगे, आपको जो हमारे सुंदर सुंदर टॉयज़ होते हैं, है ना, उस शेप में भी आपको प्लास्टिक के आर्टिकल्स दिखाई देंगे। तो हर शेप और साइज़ में, इनफैक्ट कलर में आपको प्लास्टिक आर्टिकल्स Available मिलेंगे, ठीक है, Available होंगे। A plastic is a synthetic material which can be molded or set into desired shape. अब हम सबको पता है कि हमारा प्लास्टिक जो है वो क्या है, एक सिंथेटिक मटेरियल है। सिंथेटिक मटेरियल मतलब क्या कि ये नेचुरली नहीं मिलता है, ऐसा नहीं है कि जैसे कि कॉटन का कोई प्लांट होता है या जूट का कोई प्लांट होता है, वैसे ही प्लास्टिक का भी कोई प्लांट होता होगा, तो हम उस प्लास्टिक के प्लांट से जाकर के जो है ना प्लास्टिक को तोड़ लाते हैं या उससे ऑब्टेन कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता है। ये एक सिंथेटिक मटेरियल है, यानी कि इसको सिंथेसाइज किया जाता है लेबोरेटरीज़ में या आप बोल सकते हो कि फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ वगैरह में। और ख़ास बात क्या है कि आप इसको किसी भी शेप में मोल्ड कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्लास्टिक आर्टिकल्स वेरियस शेप्स और साइजेस में जो है ना Available होते हैं। तो ये कैसे आपको प्लास्टिक आइटम्स की डिफरेंट शेप्स और साइजेस की वेराइटीज़ मिल रही हैं, क्योंकि प्लास्टिक जो मटेरियल है उसका नेचर ही ऐसा होता है कि आप उसको किसी भी शेप और साइज़ में जो है ना मोल्ड कर सकते हो। तो चाहे जैसा जिस भी आकार में आप उसे ढालना चाहो वो ढल जाता है, आपको डिज़ायरेबल शेप मिल जाता है, साइज़ मिल जाती है। फिर इसके बाद में व्हेन सॉफ्ट, अच्छा बेसिकली यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जब इनको, आ, जब इनको मेल्ट किया जाता है हमारे प्लास्टिक आर्टिकल्स को, तो ये आप बोल सकते हो कि पहले तो सॉफ्ट हो जाते हैं, फिर इसके बाद में ठंडे होने के बाद ये क्या हो जाते हैं, हार्ड भी हो जाते हैं, और फिर इसके बाद में हार्ड होने के बाद एक ड्यूरेबल आर्टिकल आपके सामने निकल के आ जाता है। क्या बोला मैंने कि प्लास्टिक मटेरियल को आप जब हीट करते हो तो वो सॉफ्ट हो जाता है। जैसे ही सॉफ्ट हो गया तो फिर आप उसको जो भी आपको शेप चाहिए है उसमें आपने उसको मोल्ड कर दिया, मोल्ड कर दिया, उसको सेट होने के लिए रख दिया, वो सेट हुआ, हार्ड हो गया, और हार्ड होने के बाद आपके पास एक ड्यूरेबल आर्टिकल यानी कि टिकाऊ आइटम या आर्टिकल जो है आपके पास आ जाएगा। इनफैक्ट प्लास्टिक जो वर्ड है ना उसका मतलब ही क्या होता है, ईजी टू मोल्ड, यानी कि आप उसको आसानी से जो है मोल्ड कर सकते हो। प्लास्टिक वर्ड का मतलब ही यही होता है, ईजी टू मोल्ड। इतना समझ में आ गया ना अपन को? चलो अब हम आगे आ जाते हैं कि like synthetic fibres plastics are also polymers. जैसे हमारे Synthetic Fibres कैसे थे, सिंथेटिक थे, नेचुरली हमको प्लांट और एनिमल से नहीं मिलते थे, उनको हमें सिंथेसाइज करना पड़ता था केमिकल्स के थ्रू। सिमिलरली हमारे जो plastics होते हैं वो भी कोई नेचुरल मटेरियल नहीं है, प्लांट और एनिमल से नहीं मिलने वाला, नेचर में नेचुरली एग्जिस्ट नहीं करता, बनाया जाता है, सिंथेसाइज किया जाता है, ठीक है। तो हमने Synthetic Fibres के बारे में पढ़ा था कि वो पॉलीमर्स के बने होते हैं। सिमिलरली हमारा जो प्लास्टिक है वो भी आ, किसका बना होता है, पॉलीमर का ही बना होता है। This means that plastic consist of very long molecules made by joining the small molecules together. Polymer के बारे में ऑलरेडी हमने पढ़ रखा है कि पॉलीमर क्या होता है, एक बड़ा सा मॉलिक्यूल होता है जिसको बनाने के लिए कई सारे छोटे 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 मॉलिक्यूल्स जो होते हैं एक साथ कंबाइन हो जाते हैं। कंबाइन होने के बाद लॉन्ग चेन्स बन जाती हैं। तो ये जो लॉन्ग चेन्स बनती है छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स की, इसी को हम एक बड़ा मॉलिक्यूल कहते हैं। इस बड़े मॉलिक्यूल को हम कहते हैं पॉलीमर, और इन इस पॉलीमर को बनाने के लिए जो छोटी-छोटी स्मॉल मॉलिक्यूल्स यूज़ हुए हैं, जॉइन हुए हैं, कंबाइन होने हुए हैं, उन्हें हम कहते हैं क्या? मोनोमर्स, है ना। तो मोती का एक बड़ा सा हार वो क्या है? एक पॉलीमर है। और इस मोती के हार को बनाने के लिए जो इंडिविजुअल मोती या पर्ल लिए गए हैं वो क्या है? मोनोमर्स हैं, ठीक है। तो मोती का हार एक पॉलीमर है और मोती के इंडिविजुअल पर्ल्स क्या हैं? मोनोमर हैं। तो हमारा जो प्लास्टिक है वो भी किससे बना होता है? प्लास्टिक में आप बोल सकते हो कि लॉन्ग मॉलिक्यूल्स होते हैं, लंबे लंबे बहुत सारे जो है ना मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि कैसे बने हुए हैं, बहुत सारे स्मॉल मॉलिक्यूल्स को कंबाइन करके ज्वाइन करके बने हुए हैं। और प्रोसेस क्या कहलाती है, क्या आपको याद है? मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी प्रोसेस जिसके हेल्प से पॉलीमर बनता है, कैसे मोनोमर्स को कंबाइन करके, उस प्रोसेस को हम कहते हैं पॉलीमराइजेशन। चलो, the starting materials used for plastics are obtained from petroleum products called the petrochemicals. अब ये पेट्रोकेमिकल्स एक ऐसा वर्ड है जो कि हमने पहली बार सुना है क्या? नहीं, ऑलरेडी हम इस वर्ड को पढ़ चुके हैं। कहाँ पढ़ चुके हैं भाई? जब हम बात कर रहे थे अपने Synthetic Fibres की, है ना। Synthetic Fibres के टाइम पे हमने पढ़ा था कि किस तरीके से Synthetic Fibres बेसिकली पॉलीमर के बने होते हैं। पॉलीमर कहाँ से आएगा? मोनोमर से आएगा। तो मोनोमर, कुछ Synthetic Fibres ऐसे होते हैं जिनके मोनोमर्स कहाँ से बनाए जाते हैं? तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट से, यानी कि पेट्रोकेमिकल से। तो जैसे कि Synthetic Fibres के मोनोमर्स जो है ना पेट्रोकेमिकल से बने होते हैं, वैसे ही प्लास्टिक के मोनोमर्स, प्लास्टिक को बनाने वाले जो मोनोमर होते हैं वो कहाँ से ऑब्टेन किए जाते हैं? पेट्रोकेमिकल से बनाए जाते हैं। जैसे कि कोल हो गया, वाटर हो गया, एयर हो गया, ऑयल वगैरह हो गया, कुछ इस तरीके से, ठीक है। फिर पॉलीथिन, अच्छा अब देखो जैसे कि हम, मैंने आपको बताया कि हम जो प्लास्टिक आइटम्स यूज़ करते हैं, प्लास्टिक के आर्टिकल्स यूज़ करते हैं, वो कई सारे होते हैं ना। आप उसको इतने सारे आर्टिकल्स यूज़ करते हैं हम एक दिन में प्लास्टिक के कि एक लिस्ट में जो है ना उनको मेंशन करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन ख़ास बात क्या है इन सभी प्लास्टिक आइटम्स की कि ये सभी प्लास्टिक आइटम्स जो है ना आपस में काफ़ी you know अलग-अलग होते हैं। शेप और साइज़ और कलर की बात तो है ही अलग, लेकिन इनका जो आप बोल सकते हो कि जो क्वालिटी है वो भी कई हद तक जो है ना काफ़ी डिफरेंट होती है। फॉर एग्जांपल, कॉम्प्लिकेट ना करते हुए आसान शब्दों में अगर मैं समझाने की कोशिश करूं कि हमारे पास सपोज़ क्या है, एक प्लास्टिक का पेन है, ठीक है ना, रेगुलर पेन जिससे हम अपने नोट्स वगैरह बनाते हैं, लिखते हैं, ठीक है। एक हमारे पास रेगुलर पेन है और वहीं हमारे पास प्लास्टिक की प्लेट है जिसमें हम अपना ब्रेकफास्ट लंच वगैरह करते हैं। अब अगर आप थोड़ा ज़्यादा प्रेशर डालोगे तो आपकी जो प्लास्टिक की, प्लास्टिक का जो पेन है वो आसानी से टूट जाएगा आपसे। लेकिन अगर आप प्लास्टिक प्लेट को तोड़ने की कोशिश करो ज़्यादा प्रेशर या फोर्स लगा करके, तो वो इतने आसानी से नहीं टूटेगी।
प्लास्टिक पेन और प्लास्टिक प्लेट का साइज़ अलग है, शेप अलग है, डिज़ाइन अलग है, कलर अलग है, वो सब अलग है। लेकिन अगर हम बात करेंगे दोनों की हार्डनेस की, है ना, दोनों की स्ट्रेंथ की, strength is the correct word, strength की अगर हम बात करेंगे तो दोनों की स्ट्रेंथ अलग अलग है। प्लास्टिक पेन जो है ना, अगर आपने ज़ोर से इसको ऐसे कर दिया तो वो टूट जाएगा, लेकिन प्लास्टिक प्लेट की अगर हम बात करेंगे तो वो इतने आसानी से नहीं टूटने वाली, बाकायदा जो है ना आपको उसको हथौड़े से तोड़ना पड़ेगा, इतने आसानी से टूटती नहीं। तो ऐसा क्यों हुआ भाई? प्लास्टिक का पेन जो है वो भी प्लास्टिक से बना है, जो हमारे पास प्लेट है वो भी प्लास्टिक की बनी हुई है। तो जब दोनों ही चीज़ें, दोनों ही आइटम्स प्लास्टिक के बने हुए हैं तो दोनों की स्ट्रेंथ में इतना डिफरेंस क्यों है? क्यों एक पेन इतना कमज़ोर है कि उसको you know हाथ से अगर हम ऐसे करेंगे तो टूट जाएगा, और क्यों हमारे पास जो प्लेट है उसको हम कितना भी you know ऊपर से नीचे गिरा ले तो वो नहीं टूटेगी? ऐसा क्यों हो रहा है? तो डिफरेंस आता है इसमें कि प्लास्टिक जो है ना अपने डिफरेंट फॉर्म्स में नेचर में एग्जिस्ट करता है, या नेचर में एग्जिस्ट मतलब कि प्लास्टिक अपने डिफरेंट फॉर्म्स में या डिफरेंट टाइप्स में हम तक Available है। ऐसा नहीं है माना कि पेन और प्लेट दोनों ही प्लास्टिक के बने, लेकिन जो पेन है वो अलग टाइप के प्लास्टिक का बना है और जो प्लेट है आपके पास वो अलग टाइप के प्लास्टिक की बनी हुई है। दोनों प्लास्टिक हैं लेकिन टाइप्स अलग अलग हैं। तो इसलिए मैंने बोला कि प्लास्टिक अपने डिफरेंट फॉर्म्स या टाइप्स में जो है हम तक Available होता है। अब आज के सेशन में ऐसे ही कुछ टाइप्स को हम डिस्कस कर लेते हैं जो कि बेसिकली कुछ ऐसे टाइप्स होंगे जो कि हम डेली बेसिस पे अपने घरों में जो है ना यूज़ करते हैं किसी न किसी फॉर्म में। तो सबसे मोस्ट कॉमन जो फॉर्म है प्लास्टिक का वो कौन है भाई? पॉलीथिन है। ठीक है, वो कौन है? पॉलीथिन है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि शॉपिंग पे जाना है, आजकल तो फिर भी लोगों में अवेयरनेस आ गई है, अपने अपने जो है ना कैरी बैग्स लेकर के जाते हैं लोग, लेकिन बहुत पहले, आज से करीब पाँच से दस साल पहले जो है ना ऐसा नहीं होता था। पॉलीथिन बहुत ट्रेंड में थी, यानी कि अगर किसी को शॉपिंग पे जाना है तो वो घर से बिल्कुल खाली हाथ ही जाते थे, अपने साथ कोई कैरी बैग वगैरह कुछ लेकर के नहीं जाते थे, और अगर कैरी बैग लेके भी जाते थे ना तो वो बड़ी बड़ी पॉलीथिन ही लेकर के जाते थे। तो पॉलीथिन ये क्या है? एक प्लास्टिक है obtained by the polymerization. Polymerization मैंने अभी अभी बताया ना कि ऐसी प्रोसेस जिसमें हम पॉलीमर को बनाते हैं कैसे, मोनोमर्स को कंबाइन करके या ज्वाइन करके। तो प्लास्टिक क्या है? एक पॉली बेसिकली पॉलीथिन क्या है? एक प्लास्टिक है which is obtained by the polymerization of chemical compound known as ethene. आपको याद है हमने पॉलीएस्टर में क्या पढ़ा था? पॉलीएस्टर, अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ पॉलीएस्टर, तो पॉलीएस्टर में हमने देखा था कि एक जो पूरा वर्ड है इसको अगर हम ब्रेक करें, इसको हम तोड़ें तो हमको दो वर्ड्स मिलेंगे, एक मिलेगा पॉली और एक मिलेगा हमारे पास एस्टर। पॉली मतलब मैंने सिखाया ना आपको, पॉली मतलब क्या होता है? बहुत सारा। मोनो मतलब वन, डाई मतलब टू, ट्राई मतलब थ्री। वैसे ही पॉली का मतलब होता है बहुत सारा या मैनी। और फिर इसके बाद में एस्टर क्या है? एस्टर हम बोलते हैं कि एक फंक्शनल ग्रुप होता है, जैसे कि हमारा जो पॉलीएस्टर है मतलब कि पॉलीएस्टर फाइबर वो किसका बना है, पॉलीमर का बना है, है ना। उस पॉलीमर को बनाने के लिए क्या लगे होंगे, मोनोमर्स लगे होंगे, है ना। तो वो जो मोनोमर्स होते हैं पॉलीएस्टर फाइबर को बनाने के लिए, उन सभी मोनोमेरिक यूनिट में एक एडिशनल ग्रुप प्रेजेंट होता है जिसको हम फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। और कौन होता है वो फंक्शनल ग्रुप, वो होता है एस्टर। तो जैसे कि आप बना रहे हो पॉलीएस्टर, तो पॉलीएस्टर का ये रहा एक मोनोमर, इस मोनोमर के साथ लगा हुआ है क्या आपका एस्टर ग्रुप, क्या लगा हुआ है, एस्टर ग्रुप, ठीक है। फिर इसके बाद में अब एक मोनोमर से काम तो चलेगा नहीं, हमें तो बहुत सारे मोनोमर्स चाहिए हैं। तो अभी हम पॉलीएस्टर को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि पॉलीएस्टर का एक मोनोमर ये रहा, ये रहा दूसरा मोनोमर, इस मोनोमर के साथ एक एडिशनल ग्रुप लगा हुआ है जिसको हम कहते हैं एस्टर। इस वाले मोनोमर के साथ भी सेम फंक्शनल ग्रुप लगा होगा, सेम ग्रुप लगा होगा जिसको हम बोलते हैं क्या, एस्टर, ठीक है। अब होगा क्या, ये दोनों ही मोनोमर्स आपस में ज्वाइन करेंगे, ये दोनों ही, भाई बिना मोनोमर्स के ज्वाइन करे पॉलीमर थोड़ी बनेगा, तो ये दोनों मोनोमर्स आपस में ज्वाइन करेंगे। कैसे करेंगे, तो इस एस्टर ग्रुप के थ्रू ही। देखो ये वाला मोनोमर और ये वाला मोनोमर आपस में कैसे जुड़ा हुआ है, इस एस्टर के थ्रू जुड़ा हुआ है या नहीं। सिमिलरली इस वाले मोनोमर के आगे जो मोनोमर आएगा, आगे जो मोनोमर आएगा उसके साथ भी एस्टर ग्रुप लगा होगा ऑब्वियसली, लेकिन अपने एक पहले वाले मोनोमर के साथ कैसे जुड़ा होगा, ये एस्टर ग्रुप के साथ जुड़ा होगा। इतना क्लियर है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मोनोमेरिक यूनिट्स के पास एस्टर थे और सभी मोनोमेरिक यूनिट्स जो है ना एस्टर ग्रुप के साथ जुड़ी हुई हैं आपस में। तो एक हमारे पास ऐसा पॉलीमर निकल के आया है जिसके पास बहुत सारे एस्टर ग्रुप है और इसीलिए उस पॉलीमर का नाम क्या रख दिया, पॉलीएस्टर। और पॉलीएस्टर से क्या बन गया, पॉलीएस्टर पॉलीमर से क्या बन गया, पॉलीएस्टर फाइबर। इतना समझ में आया था ना? ये सारी बातें तो प्रीवियस सेशन की है, टाइम टू टाइम जो है ना इन सब चीज़ों को रिवाइज करते जाना चाहिए, अच्छा रहता है। तो वैसे ही जो हमारा पॉलीथिन है वो क्या है भाई, एक प्लास्टिक है जो कि कैसे बना है, by the polymerization of chemical compound known as ethene. अब हमारे पास क्या है, इथीन है, या आप ये समझ सकते हो कि इथीन को हम अभी अपना मोनोमर लेंगे। क्या लेंगे, मोनो, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ मोनोमर, ठीक है। तो इथीन क्या है, इथीन बेसिकली एक केमिकल कंपाउंड होता है। तो आप बोल सकते हो कि जो मोनोमर है, जो इथीन है हमारा, वो एक मोनोमर है, ठीक है। इथीन कुछ इस तरीके का दिखता है, ये रहा हमारा इथीन, ठीक है। इसका केमिकल स्ट्रक्चर है, अभी शायद आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन स्ट्रक्चर को समझाने के लिए आपको मैं बता रही हूँ कि ये आपका एक क्या है, इथीन है। अब ये वाला जो इथीन का मॉलिक्यूल है ये दूसरे इथीन के मॉलिक्यूल के साथ जो है कंबाइन होगा, फिर ये दूसरा इथीन का मॉलिक्यूल तीसरे इथीन मॉलिक्यूल के साथ कंबाइन होगा। तो इस तरीके से कई सारे इथीन के मॉलिक्यूल्स की एक लंबी सी चेन बन जाएगी, एक लॉन्ग चेन बन जाएगी। तो ये जो लॉन्ग चेन बनी है इथीन मॉलिक्यूल्स की, इसी को हम क्या कहते हैं, पॉलीमर कहते हैं। और पॉलीमर कौन सा, इथीन बहुत सारे हैं ना, तो इथीन अलग हो गया, और अगर इथीन बहुत सारे इसका मतलब क्या, पॉली है, तो पॉली इथीन बन गया, तो वो क्या बन जाएगा, अपना प्लास्टिक पॉलीथीन बन जाएगा।
ठीक है, आसान है ना ये। बहुत सारे इथीन जो कि मोनोमेरिक यूनिट्स हैं आपस में जॉइन हो जाते हैं, रिपीट होते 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 क्या बना लेते हैं, लॉन्ग चेन बना लेते हैं, और इस लॉन्ग चेन को पॉलीमर कहते हैं। कौन सा पॉलीमर? पॉलीथिन। ठीक है, चलो अब इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास, polythene is a tough and durable. Polythene tough होती है, ड्यूरेबल भी होती है, है ना, लंबे समय तक चलती है। Polythene is used in making polythene bags, या जिसको हम प्लास्टिक बैग्स भी कहते हैं, वाटरप्रूफ प्लास्टिक शीट्स, बॉटल्स बनाने में भी यूज़ होता है, बकेट्स वगैरह और डस्टबिन वगैरह में भी पॉलीथिन को यूज़ किया जाता है। फिर इसके बाद में polythene is also used for packaging. आपने देखा होगा कि वैसे तो अगर किसी फूड आइटम को पैक करना है तो उसके लिए जो है ना एल्यूमिनियम फॉइल हम देखते हैं। वैसे ट्रेडिशनल तो होता है कि बढ़िया कपड़े में लपेट दो फूड को, लेकिन आजकल एल्यूमिनियम फॉइल का ट्रेंड चला है तो लोग अपने फूड आइटम्स को एल्यूमिनियम फॉइल में जो है ना रैप करते हैं। इसके अलावा आपने एक जिलेटिन टाइप you know plastic की फॉइल देखी होगी, Uh, क्योंकि एल्यूमिनियम में क्या होता है ना कि अगर आप फूड को अपने कवर कर देते हो तो वो दिखता नहीं है, लेकिन अगर जब हम मार्केट वगैरह में जाते हैं किसी बेकरी में, किसी शॉप पे, तो उनको दिखाना होता है कि भाई इसके अंदर क्या चीज़ पैक्ड है। पैक करना भी ज़रूरी होता है वरना मक्खियाँ वगैरह बैठेंगी, है ना। तो वो क्या करते हैं, जिसको हम सेलोफिन वो कहते हैं, फॉइल कहते हैं, जिलेटिन टाइप की फॉइल होती है वो प्लास्टिक की ही, तो उससे जो है ना फूड आइटम को रैप कर दिया जाता है। तो रैप भी हो जाता है फूड आइटम और वो दिखने दिखता भी रहता है कि हाँ भाई ये चीज़ क्या है, तो हम जा कर के आराम से जो है ना देख सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं और ख़रीद सकते हैं। सिमिलरली हमारी जो नोटबुक्स वगैरह होती हैं, है ना, तो उसको किसी भी तरह, क्योंकि नोटबुक का जो कवर होता है ब्राउन कवर, वो पेपर का बना होता है तो वो डेलिकेट होता है, आसानी से फट जाता है। लेकिन अगर उसके ऊपर हम प्लास्टिक की जो जिलेटिन होती है वो चढ़ा देते हैं तो काफ़ी लंबे टाइम तक जो है ना आपकी जो नोटबुक है वो सेफ़ रहती है। पानी पानी भी अगर गिर जाता है ऊपर तो उससे कवर जो है ना ख़राब नहीं होता है। ठीक है, तो ये बोला गया है कि पॉलीथीन वगैरह को हम पैकेजिंग में भी यूज़ करते हैं। सम ऑफ द एग्जांपल्स आपने देखा होगा कि कई बार जो ना फर्नीचर वगैरह हमारे घर पे आता है तो फर्नीचर भी हम बोलते हैं कि प्लास्टिक की जो जिलेटिन होती है, जो फॉइल होती है, उसी से जो है ना फर्नीचर रैप्ड होता है। तो ये सब पैकेजिंग का खेल है। Some of the examples of plastics are, examples क्या है plastics के? एक तो हमने अभी देख लिया पॉलीथीन, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कई सारे टाइप्स होते हैं प्लास्टिक के, तो एक टाइप को हमने अभी देखा किसको, पॉलीथीन को देखा। इसके बाद में हम थोड़ा सा पॉलीविनाइल क्लोराइड, जिसको हम शॉर्ट में पीवीसी कहते हैं, उसके बारे में भी पढ़ते हैं, बेकेलाइट के बारे में भी पढ़ते हैं, मेलामाइन के बारे में भी पढ़ते हैं और टेफ्लॉन के बारे में भी पढ़ते हैं। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही समझा दी है कि हमारे पास प्लास्टिक डिफरेंट टाइप्स या डिफरेंट वेराइटीज़ में हमारे सामने Available होता है। तो एक टाइप हमने प्लास्टिक का पढ़ लिया है पॉलीथिन, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे वो बनता है, क्या पॉलीमर होता है, वो मैंने आपको समझा दिया। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टाइप के ऊपर, जिसको हम बोलते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड, यानी कि शॉर्ट में पीवीसी। पीवीसी आपने वर्ड ज़रूर सुना होगा, भले ही पॉलीविनाइल क्लोराइड ना सुना हो, है ना, तो एब्रीवेशन ही है वो पीवीसी।
पॉलीविनाइल क्लोराइड का, ठीक है। तो पीवीसी के हमारे घरों में जो वाटर पाइप्स डलते हैं ना, मतलब कि एक ओवरहेड टैंक होता है, है ना, हम सबकी छतों पे एक एक वाटर टैंक लगा होता है। उस वाटर टैंक का जो पानी है वो नीचे हमारे घरों तक जो डिफरेंट टैप्स वगैरह होते हैं, नल वगैरह होते हैं, वहाँ तक कैसे आता है, तो पाइप्स के थ्रू आता है, ठीक है। तो पहले के ज़माने में तो लोहे के पाइप चलते थे, लेकिन होता क्या था कि लोहा है, ऑब्वियस सी बात है, मेटल है, लोहा है, तो उसमें जंग तो लगती ही है, तो उसमें जंग लग जाती थी। तो टाइम टू टाइम जो है ना उन पाइप्स को, वाटर पाइप्स को चेंज करवाना पड़ता था। नहीं तो क्या होता है कि जो हमारे घरों में पानी आता है वो भी जंग लगा ही आता है, क्योंकि अंदर जो पूरा पाइप है उसमें जंग लग चुकी रहती है। तो आज के टाइम पे जो है ना उन आ, आप बोल सकते हो कि लोहे के बने हुए वाटर पाइप्स को रिप्लेस किया है किसने, पीवीसी के बने हुए पाइप्स ने। अगेन पाइप्स ही हैं वो, वाटर पाइप्स ही हैं, लेकिन किसके बने हुए हैं, पीवीसी के, यानी कि एक टाइप ऑफ प्लास्टिक के। तो PVC polyvinyl chloride commonly known as PVC is a strong and hard plastic. ये स्ट्रॉन्ग होता है और काफ़ी कड़क प्लास्टिक भी होता है। It is not as flexible as polythene. Obvious सी बात है, हमारी जो पॉलीथिन होती है वो तो कितनी फ्लेक्सिबल होती है ना, किसी भी शेप या किसी भी उसमें जो है ना आप उसको क्रम्बल कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो पॉलीथिन के साथ। लेकिन जब आप बात करोगे पीवीसी की, तो पीवीसी हम बोलते हैं कि स्ट्रॉन्ग होता है और कड़क होता है, और पॉलीथिन जितना वो फ्लेक्सिबल नहीं होता है। ऐसा भी नहीं कि बहुत ही कड़क है, लेकिन हाँ पॉलीथिन जितना फ्लेक्सिबल तो नहीं होता है definitely. PVC is use for making insulation of electric wires, pipes, garden hoses, raincoats etcetera. अगर हम बात करें कुछ इस तरह की, है ना, तो देखो आप सभी ने देखा होगा कि आपके घरों में जो ड्रेनेज वाले पाइप्स होते हैं, जो ओवरहेड टैंक से जो हमारे यहाँ you know water supply करने वाले पाइप्स होते हैं, तो वो आजकल कुछ इस तरीके के प्लास्टिक के बने होते हैं। देखा होगा आपने कि नहीं देखा? अगर नहीं देखा है तो आज जाकर के घर में देख लेना, ठीक है। थोड़ा सा you know चीज़ों को एक्सप्लोर करना सीखो कि ओवरहेड टैंक, ओवरहेड टैंक से पानी कैसे आ रहा है, कहाँ कहाँ उसकी पाइपलाइंस जा रही हैं, कितने ओवरहेड टैंक है। ओवरहेड टैंक भी पहले जो है ना सीमेंट के बनते थे, और आजकल तो सिंटेक्स की टंकी आने लगी हैं। सिंटेक्स की टंकी क्या है, वो भी तो प्लास्टिक की है, तो वो भी पीवीसी की बनी होती है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके के आपने पाइप्स देखे होंगे पीवीसी के। तो ये काफ़ी you know hard होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं और फ्लेक्सिबल उतने नहीं होते हैं जितने की पॉलीथिन होती है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिकल वायर्स होते हैं तो उसमें करंट दौड़ता है, तो करंट दौड़ने वाले वायर्स को अगर आप छू लोगे तो करंट तो लगना नेचुरल है ना, तो करंट ना लगे इसलिए उनके ऊपर इंसुलेशन कोटिंग लगाई जाती है। किसकी बनी होती है वो? पीवीसी की बनी होती है, है ना। तो आपने देखा होगा कभी किसी इलेक्ट्रिशियन को इस तरह के तार छीलते हुए, तो वो इतने आसानी से जो है ना ये पीवीसी के जो वायर्स हैं वो छिलते नहीं हैं, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है छीलने में, तो मतलब कि छीलना मतलब कि अंदर के जो उसके मेटेलिक वायर्स होते हैं ना उनको निकालना, क्योंकि जब इस तरह के वायर्स को यूज़ किया जाता है तो जो अंदर जो इलेक्ट्रिक वायर्स हैं उनको बाहर निकाला जाता है और प्लग्स वगैरह में, सॉकेट वगैरह में लगाया जाता है। तो थोड़ा सा जो पार्ट है इस इंसुलेशन का वो थोड़ा सा हटाना पड़ता है। तो हटाना जो है ना इतना आसान नहीं होता है, क्यों? क्योंकि पीवीसी का बना है ना, और पीवीसी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है, हार्ड होता है, पॉलीथिन जितना नाजुक नहीं होता है। फिर इसके बाद में रेनी सीजन के टाइम पे हम जो रेनकोट्स वगैरह पहनते हैं वो भी किसके बने होते हैं, पीवीसी के बने होते हैं। तो आप देख सकते हो एग्जाम्पल से कि हर कहीं हमारे पास क्या है, प्लास्टिक ही प्लास्टिक है। तो जितना हो सके इन प्लास्टिक आइटम्स को जो है ना अवॉइड करना हमको चाहिए। क्यों चाहिए वो हम अपने अपकमिंग सेशंस में पढ़ेंगे। तो हमने दो टाइप के प्लास्टिक पढ़ लिए हैं, एक हमने पॉलीथिन पढ़ लिया है, एक हमने पीवीसी पढ़ लिया है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टाइप की, जिसको हम बोलते हैं बेकेलाइट। तो Bakelite is a very hard and tough plastic, ठीक है, काफ़ी हार्ड होता है और टफ होता है। फिर इसके बाद में यहाँ पे बोला गया है कि Bakelite is used for making the handles of various cooking utensils such as frying pans and pressure cooker etcetera. अब हमारी जो मम्मियाँ हैं वो घर पे खाना बनाती हैं, है ना, उनके जो कुकिंग वेयर्स होते हैं जिसमें कि फ्राइंग पैन भी आता है, कुकर वगैरह भी आता है, तो उन सब के जो हैंडल्स होते हैं अगेन वो किसके बने होते हैं, प्लास्टिक के बने होते हैं। प्लास्टिक के क्यों बने होते हैं भाई? प्लास्टिक के भी बने होते हैं, लेकिन कौन से वाले प्लास्टिक की, तो वो है बेकेलाइट। तो आपको अब पता चलता जा रहा है धीरे धीरे जैसे जैसे हम प्लास्टिक के टाइप्स पढ़ रहे हैं कि आपके घरों में जो डिफरेंट you know items हैं वो किस टाइप के प्लास्टिक के बने हुए हैं। कि ओवरहेड टैंक जो है, सिंटेक्स की जो टंकी है वो पीवीसी की बनी है, जो वाटर पाइप्स आपके घरों तक ओवरहेड टैंक से पानी लेकर के आ रहे हैं वो पीवीसी के बने हुए हैं, जो रेनकोट हम पहनते हैं वो किसके बने हुए हैं, पीवीसी के बने हुए हैं, है ना। जो हम शॉपिंग बैग्स लेकर के जाते हैं, लेके नहीं जाना चाहिए, लेकिन जो लेकर जाते हैं वो किसके बने हैं, पॉलीथिन के बने हुए हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में अब जो हम बात कर रहे हैं किसकी, बेकेलाइट की। तो बेकेलाइट कहाँ यूज़ होता है, तो हमारे जो कुकिंग वेयर्स होते हैं यानी कि खाने बनाने के जो बर्तन होते हैं उनके जो हैंडल्स हैं वो हैंडल्स प्लास्टिक के बने, लेकिन कौन सी वाले प्लास्टिक के, तो बेकेलाइट। अब आ, सवाल ये है कि आखिर बेकेलाइट को हम कुकिंग यूटेंसिल्स के हैंडल्स बनाने के लिए क्यों यूज़ करते हैं। तो पहला पॉइंट ये है, पहला रीज़न ये है कि it is a poor conductor of heat, heat का पुअर कंडक्टर होता है। दूसरा ये कि it it does not become soft on getting heated, that is it is a thermosetting plastic. अब अगर आपको थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का मतलब समझ में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम अपने नेक्स्ट सेशन में, अपकमिंग सेशन में जब फर्दर plastics की एक और कैटेगरी को पढ़ेंगे वहाँ मैं आपको समझा दूंगी कि थर्मोप्लास्टिक का मतलब क्या होता है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का मतलब क्या होता है। तो अभी के लिए आप इन दोनों रीज़न पे आप फोकस करोगे कि हम क्यों बेकेलाइट जो कि एक टाइप है प्लास्टिक का, उसको हम यूज़ करते हैं कुकिंग यूटेंसिल्स के हैंडल्स बनाने में। क्योंकि पहला बात तो ये कि वो पुअर कंडक्टर होता है हीट का। भाई होता क्या है, सपोज़ आपके पास एक फ्राइंग पैन है, ये आपने बनाया क्या, एक फ्राइंग पैन, ठीक है, और ये आपने क्या बना दिया, उसका हैंडल बना दिया। अब ये जो हैंडल है ये किसका बना हुआ है भाई, ये बना हुआ है बेकेलाइट का, ठीक है। अब हमारे जो कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं, खाने बनाने के जो बर्तन होते हैं, ऑब्वियसली बात है वो किसके बने होते हैं, स्टील के बने होते हैं, मेटल के बने होते हैं, है ना। तो ये यहाँ पे मैं अभी के लिए स्टील लिख देती हूँ, ठीक है, स्टेनलेस स्टील जिसको हम बोलते हैं, चलो स्टेनलेस भी लिख ही दिया जाए। तो ये <laughs> हमने लिख दिया क्या, स्टेनलेस स्टील के बने हुए हमारे पास एक फ्राइंग पैन है, ठीक है। अब आपने क्या किया, फ्राइंग पैन को आपने अपने गैस स्टोव पे रखा और गैस स्टोव को ऑन कर दिया। तो जो फ्लेम निकली, इस फ्लेम के कारण स्टेनलेस स्टील है, तो बेसिकली स्टील क्या होता है, स्टील आप बोल सकते हो कि दो you know substances के कॉम्बिनेशन से बनता है। स्टील में हम बोलते हैं कि 98% तक आयरन होता है, लोहा होता है, और डेढ़ परसेंट के करीब हम बोलते हैं कि कार्बन होता है। तो ये आप बोल सकते हो कि कॉम्बिनेशन होता है दो अलग-अलग टाइप के सब्सटेंसेस का, ठीक है। एक होता है आयरन और दूसरा होता है कार्बन। आयरन ज़्यादा होता है, 98% होता है, ठीक है। आजकल आपने एक सेस मेटल भी सुना होगा, सेस मेटल की कढ़ाई और सेस मेटल के वो फ्राइंग पैन्स वगैरह, ठीक है ना। सेस मतलब क्या, एस ए एस। तो पहले एक कोटिंग होती है स्टील की, फिर इसके ऊपर होती है एल्यूमिनियम की कोटिंग, फिर इसके ऊपर आ जाती है एक स्टील की कोटिंग, ठीक है। तो आपने एक ऐड देखा होगा सेस मेटल, तो वो सेस मेटल क्या होता है, स्टील, एल्यूमिनियम और स्टील का एक सैंडविच होता है, ठीक है। चलो अब इसके बाद में हम क्या बोल रहे थे, हाँ हमने फ्लेम जो है ना जला दी। अब इस फ्लेम से हमारा जो फ्राइंग पैन है वो गर्म हो जाएगा, और गर्म हो जाएगा तो क्या इसके ऊपर आप रख के जो है जो भी आपको बनाना है आप वो बना सकते हो। अब अब अगर आप इस फ्राइंग पैन को यूँ ही पकड़ लोगे, क्योंकि जब भी हमें खाना बनाना रहता है ना तो हमको जो कुकिंग यूटेंसिल है हमारा वो पकड़ना ही पड़ता है थोड़ा बहुत। तो अगर आपने इसको यूँ ही पकड़ लिया स्टेनलेस स्टील के बर्तन को, तो हाँ जल जाएगा, है ना, बर्न हो जाएगा। तो इसीलिए इसको पकड़ने के लिए हमको एक ऐसा हैंडल चाहिए है जो कि गर्म ना हो, है ना, जो हीट कंडक्ट ना करे। ऐसा ना हो कि अब आप बोलोगे कि मैम अगर हैंडल ही चाहिए तो एक काम करते हैं ना, स्टेनलेस स्टील का हमारा पैन है तो उसका हैंडल भी हम स्टेनलेस स्टील का बना देते हैं, बना दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। होगा क्या कि इधर वाला जो स्टेनलेस स्टील है, जो जिसके नीचे आप फ्लेम जला रहे हो, वो गर्म होगा। उसके गर्म होने से क्या होगा कि अगर आपने इस तरफ, अगर आपने कुछ इस तरीके से स्टील का ही आपने क्या कर दिया है, हैंडल बना दिया है, तो हीट जो है यहाँ से यहाँ कंडक्ट हो जाएगी, यानी कि वो ट्रैवल कर जाएगी। भाई ये वाला पार्ट जो है आपके फ्राइंग पैन का, इसको तो आप इंटेंशनली गर्म कर ही रहे हो ना, क्योंकि इसके ऊपर रख के आपको खाना बनाना है, तो यहाँ ये चीज़ तो गर्म हो ही रही है। हीट जो है कंडक्ट हो जाएगी कहाँ, यहाँ से यहाँ। कब? अगर आप इस स्टेनलेस स्टील का जो फ्राइंग पैन है उसका हैंडल भी आप किसका बना दोगे, स्टील का ही बना दोगे, तो हीट का जो है कंडक्शन हो जाएगा। और अगर हीट का कंडक्शन हो जाएगा तो जब आप इसको पकड़ोगे ना इस हैंडल को, तो भी जो है ना हाथ में जल जाएगा, क्योंकि हीट कंडक्ट हो गई है, ये भी गर्म हो गया है। तो बेसिकली हैंडल ऐसा होना चाहिए जो कि गर्म ना हो। गर्म कैसे ना हो, जो हीट कंडक्ट ना करे। तो सबसे बढ़िया है बैकेलाइट का हैंडल यूज़ करो। बैकेलाइट जो कि एक प्लास्टिक है, वो हीट को कंडक्ट नहीं करता है। इसके अलावा आ, हीट को तो कंडक्ट करता ही नहीं है, पुअर कंडक्टर होता है। साथ ही साथ हम बोलते हैं कि जब ये, अ, बे-, बेसिकली जब ये गर्म होता है तो ये सॉफ्ट नहीं पड़ जाता। आप खुद ही सोचो, ऐसा नहीं है कि हमारा जो बैकेलाइट है वो गर्म नहीं होगा, होगा गर्म, लेकिन इतना नहीं होगा कि हमको जो है ना हमारे हाथ में बर्न हो जाए, थोड़ा बहुत गर्म हो भी जाता है, लेकिन इस थोड़े बहुत गर्म के कारण हमारा जो बैकेलाइट है ना हैंडल, वो मेल्ट नहीं होता है, सॉफ्ट नहीं होता है। आपने देखा होगा कि आप एक घंटा क्यों ना इस फ्राइंग पैन पे कुछ भी पका लो, कुकर में कुछ भी क्यों ना पका लो, लेकिन जो हैंडल है वो सॉफ्ट नहीं होता है। थोड़ा सा हमको लगेगा गर्म हो गया है, लेकिन ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है। और ना ही जो है ना उसका शेप चेंज होता है, ना ही वो मेल्ट होता है। वरना अगर आप सोचो आप एक ऐसा प्लास्टिक यूज़ कर रहे हो हैंडल बनाने के लिए जो कि आसानी से अपना शेप जो है ना चेंज कर सकता है, मतलब जैसे आप उसको गर्म करोगे आसानी से जो है ना वो मेल्ट हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, तो होगा क्या कि जितने बार आप जो है ना उस, अ, बर्तन में कुछ भी बनाओगे खाना, तो वो हीट जो है हैंडल तक पहुंचेगी और उस हीट के कारण हैंडल जो है ना मेल्ट हो जाएगा, अपना शेप चेंज कर लेगा। तो जितने बार आप उस बर्तन को यूज़ करोगे उतने बार उस हैंडल का जो शेप है वो अलग-अलग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मेल्ट हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो आप जैसे उसको मोल्ड करना चाहो वैसे कर सकते हो। तो ये चीज़ तो जो है डिज़ायरेबल नहीं है। हमको तो एक ऐसा हैंडल चाहिए है जो कि हीट को कंडक्ट ना करे और ना ही जो है ना वो हीट के कारण खुद मेल्ट हो। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज़ किस में होती है? बैकेलाइट में होती है, इसलिए उसके हैंडल बना दिए जाते हैं, सिंपल। फिर Bakelite is also used for making electrical fittings such as electric switches, plugs and socket. आपने इस तरह का देखा होगा ज़रूर अपने घरों में कि ये रहा, अरे ये नहीं है क्या, चलो हाँ कुछ इस तरह का आपने देखा होगा कि बैकेलाइट के जो है ना आपके घरों में जो स्विच बोर्ड्स लगे होते हैं, उनकी जो स्विचेस होते हैं और ये जो प्लग्स वगैरह होते हैं, है ना, किसी भी आपके इलेक्ट्रिकल अप्लायंस के, चाहे वो माइक्रोवेव हो, चाहे वो फ्रिज हो, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो रेडियो हो, कुछ भी हो, आपके जो मोबाइल के चार्जर्स रहते हैं, लैपटॉप के चार्जर्स होते हैं, तो आपने देखा होगा कि कुछ इस तरीके के जो प्लग्स हैं वो किसके बने होते हैं, प्लास्टिक के बने होते हैं, ठीक है। और क्यों बने होते हैं प्लास्टिक के, कौन सी वाली प्लास्टिक है, बैकेलाइट है, ठीक है। तो क्यों बने होते हैं बैकेलाइट के, रीज़न देख लो भाई। रीज़न ये है कि it is, it does not conduct electricity. जैसे बैकेलाइट हीट को कंडक्ट नहीं करता है ना, वैसे ही इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता है। भाई अगर आप सोच रहे हो कि हमको जो है ना, हमको एक प्लग बनाना है, अब उस प्लग को बनाने के लिए आपने जो है ना बढ़िया अच्छी तरीके से लोहा यूज़ कर लिया है, तो होगा क्या, जैसे ही इलेक्ट्रिक वायर्स में करंट फ्लो होगा, प्लग की जो ये थ्री पिन्स होती हैं, ये जो थ्री पिन्स होती हैं प्लग की, इसमें तो करंट जाएगा ही। अब अगर आपने क्या किया, इन थ्री पिन्स को ज्वाइन करने के लिए आपने एक प्लग बनाया और प्लग किसका बना हुआ है, एक मेटल का बना हुआ है, तो होगा क्या, इन थ्री पिन्स, थ्री पिन्स में हम बोलते हैं कि करंट जाएगा और करंट कहाँ आ जाएगा, जो आपने मेटल का प्लग बनाया है उसमें फैल जाएगा। तो जब आप इस मेटल को प्लग के जाके छुओगे तो करंट लग जाएगा। तो ये चीज़ तो बिल्कुल सेंसलेस है, बेसलेस है, है ना, हमें ऐसा प्लग चाहिए ही नहीं है जो कि करंट फैलाए। तो हम क्या करते हैं, थ्री पिन्स में करंट बहने दो, कोई चिंता की बात नहीं है। हम क्या करते हैं, बेसिकली जो थ्री पिन्स होती है ना, इसके अंदर पूरे अन-, मतलब अगर आप इस प्लग को खोलोगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे कई सारे जो है ना वायर डले रहते हैं। एक न्यूट्रल होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव वायर वगैरह होता है, वो सब अलग बात है, टेंथ क्लास में जाके पढ़ लेना, ठीक है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके से जो है थ्री पिन्स में करंट फ्लो होगा। अंदर वायर्स होते हैं बाकायदा, तो वायर्स को हम एज इट इज़ जा कर के छू तो सकते नहीं है, तो हम एक प्लग यूज़ करेंगे। कैसा प्लग? जो कि करंट ना फैलाए। तो करंट ना फैलाने वाले के लिए हम कौन सा प्लास्टिक यूज़ कर सकते हैं? बैकेलाइट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में इट डज नॉट बिकम, अच्छा ये सॉफ्ट नहीं होता है, ये सॉफ्ट नहीं होता है, ठीक है। यानी कि देखो होता क्या है कि जब किसी चीज़ में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है ना, तो इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो होने के कारण एक हीट भी प्रोड्यूस होती है। कैसे? अब एक आपके लिए वार्निंग है कि ये आपको चीज़ बिल्कुल नहीं करना है, मैं आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए समझा रही हूँ। कोई भी स्टूडेंट ये अपने घर पे स्टंट परफॉर्म नहीं करेगा, लेकिन बताना ज़रूरी है क्योंकि फिर आप लोग को जो है ना चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो एक हीट प्रोड्यूस होती है। कैसे हीट प्रोड्यूस होती है? तो हमारे घरों में जो भी बल्ब लगे रहते हैं, है ना, जो भी ट्यूबलाइट्स वगैरह लगी होती हैं, तो होता क्या है, जब आप उनको काफ़ी देर के लिए you know जला करके रखो, ऑन करके रखो, तो वो गर्म हो जाते हैं। इनफैक्ट आपने देखा होगा, अब ये इसका इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घरों की ट्यूबलाइट और बल्ब को जा करके टच करोगे कि गर्म हुआ या नहीं, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपने देखा होगा कि जब आप अपना फ़ोन चार्ज करते हो, बिल्कुल ज़ीरो परसेंट बैटरी हो गई है, अब आपको उसको हंड्रेड परसेंट तक लेकर के जाना है, तो आप उसको चार्जिंग पे लगा देते हो, तो एक घंटे बाद जब आप उसको टच करोगे तो आपको अपना फ़ोन भी गर्म मिलेगा और आपको अपना चार्जर भी गर्म होता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा हम जब लैपटॉप यूज़ वगैरह यूज़ करते हैं, है ना, लैपटॉप को हम चार्ज कर रहे हैं तो उसका चार्जर भी गर्म हो जाता है और लैपटॉप भी गर्म हो जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जिस समय हम चार्जिंग कर रहे होते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट फ़ोन और चार्जर दोनों में फ़्लो हो रहा होता है। तो जब काफ़ी ज़्यादा टाइम के लिए इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो हीट जो है प्रोड्यूस हो जाती है, ठीक है। तो बल्ब और ट्यूबलाइट जाकर के कोई टच नहीं करेगा, मैं बता रही हूँ, आप उस चीज़ को बस मान लो, ठीक है। बाकी फ़ोन और चार्जर की जो हीटिंग है वो आप जो है ना, आप सभी ने कभी ना कभी ज़रूर ऑब्जर्व करी होगी कि हाँ ऐसा होता है, ज़्यादा टाइम के लिए अगर चार्ज कर लो तो फ़ोन और चार्जर गर्म हो जाता है, ठीक है। तो इस सम, इस एग्जाम्पल से समझ लो कि जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो हमको प्लग एक ऐसा चाहिए। अब सपोज़ हमारा जो, हमारे घर में जो रेफ्रिजरेटर होता है, ठीक है, अब वो तो 24 घंटे चलता रहता है, यानी कि उसका जो प्लग है वो हमेशा इलेक्ट्रिक करंट के कांटेक्ट में होता है। अब हमको उस प्लग को बनाने के लिए, ठीक है, एक ऐसा प्लास्टिक चाहिए है जो कि हीट से जो है मेल्ट ना हो, क्योंकि कंटिन्यूसली उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है उसके वायर के अंदर, तो हीट भी प्रोड्यूस हो रही होगी। तो एक ऐसा प्लग बनाने के लिए मटेरियल चाहिए है जो कि आसानी से मेल्ट ना हो ज़्यादा हीट होने से। तो सबसे बढ़िया होता है बैकेलाइट, है ना, बैकेलाइट के बना दो।
चलो अब इसके बाद में इनफैक्ट आजकल के टाइम पे तो बैकलाइट से भी एडवांस्ड प्लास्टिक जो है ना यूज़ किए जाने लगे हैं रेफ्रिजरेटर और जो हमारे जो हैवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज होते हैं। इनफैक्ट मुझे रेफ्रिजरेटर का एग्जांपल नहीं देना चाहिए था, मुझे किसी और इलेक्ट्रिकल अप्लायंस का एग्जांपल देना चाहिए था, क्योंकि आजकल जो जैसे इलेक्ट्रिक आयन है, गीज़र है, रेफ्रिजरेटर है, ठीक है, जो हैवी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं जो कि ज़्यादा करंट जो है यूज़ करते हैं, उनके प्लग्स और वायर्स बनाने के लिए तो अलग ही टाइप के मटेरियल्स को यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आप प्लग्स वगैरह को जो है ना ध्यान से आप उनको जो है ना ऑब्जर्व कर सकते हो। चलो बैकेलाइट प्लास्टिक का जो है ना ज्वेलरी बनाने में भी यूज़ किया जाता है, जो बैंगल्स होते हैं उसको बनाने में। चलो तो बैकेलाइट हो गया। अब हम बात करते हैं मेलामाइन की। Melamine is a plastic which can tolerate heat better than other plastics and are and resist fire. तो मेलामाइन के लिए हम बोलते हैं कि ये एक ऐसा प्लास्टिक है जो कि किसी भी अदर टाइप के प्लास्टिक से बेटर हीट को टॉलरेट करता है और फायर रेजिस्टेंट भी होता है, यानी कि फायर को रेजिस्ट करता है, इतने आसानी से आग नहीं पकड़ता। क्योंकि ऑब्वियसली हमने देखा है कि जो सिंथेटिक चीज़ें होती हैं, क्योंकि सिंथेटिक चीज़ें केमिकल्स वगैरह से बनती हैं, तो वो बहुत जल्दी आग पकड़ लेती हैं। अगर आपको याद हो तो हमने पॉलिएस्टर के बारे में पढ़ा था कि हंड्रेड परसेंट पॉलिएस्टर के जो फैब्रिक्स होते हैं वो बहुत जल्दी आग पकड़ लेते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि केमिकल से बने हैं और केमिकल्स जो हैं जल्दी आग पकड़ते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं मेलामाइन की, तो ये एक ऐसा प्लास्टिक है जो कि फायर को रेजिस्ट करता है, जल्दी आग नहीं पकड़ता है। Melamine use for making floor tiles, floor की जो टाइल्स होती है उसको बनाने में यूज़ होता है। हमारे जो कुछ अनब्रेकेबल किचन वेयर होते हैं, है ना, जैसे कि कप्स वगैरह हो गए, प्लेट्स हो गई, जो कि आप कितना भी ऊपर से गिरा लो नीचे टूटते नहीं हैं। क्यों नहीं टूटते? मेलामाइन के बने होते हैं। तो जो अनब्रेकेबल प्लास्टिक आइटम्स हैं वो मेलामाइन के बने होते हैं, ये याद रखना। एश ट्रेज वगैरह सिगरेट को वो बुझाने के लिए जो यूज़ होती है एश ट्रे, उसके लिए मेलामाइन यूज़ होता है। और हम बोलते हैं कि fire resistant fabrics. Melamine is a fire resistant plastic, ठीक है। द यूनिफॉर्म्स ऑफ फायरमैन, है ना, जो हमारे जो आग बुझाने वाले जो होते हैं फायरमैन, उनकी जो यूनिफॉर्म्स हैं having a coat of melamine plastic to make them fire resistant. वैसे तो वो कपड़े के ही बने होते हैं उनके जो यूनिफॉर्म है, लेकिन उन कपड़ों के ऊपर मेलामाइन प्लास्टिक की जो है कोटिंग कर दी जाती है, क्योंकि भाई उनका तो काम ही है आग में जाकर के जो है ना आग को बुझाना, जो वहाँ लोग फंसे रहते हैं उनको जो है ना रेस्क्यू करना। तो आप समझ सकते हो कि उनका you know काम काफ़ी रिस्क वाला होता है। तो अगर ऐसे में उनके कपड़ों में आग लगना के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। कई बार तो होता भी है कि फायरमैन जो है ना किसी को रेस्क्यू करने गए हैं और ख़ुद जो है ना वो जल जाते हैं, बर्न्स हो जाते हैं, उनको सीवियर बर्न्स हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें अवॉइड करने के लिए उनकी यूनिफॉर्म्स को ऐसा बनाया जाता है कि थोड़ी बहुत you know उनके आसपास आग आए भी तो जल्दी से उनके कपड़ों में जो है ना यूनिफॉर्म में आग ना पकड़े, क्योंकि एक बार यूनिफॉर्म में आग पकड़ जाती है तो मुश्किल हो जाती है। तो इसीलिए मेलामाइन की कोटिंग कर दी जाती है उनकी यूनिफॉर्म के ऊपर। Special plastic cookware made of melamine is used in microwaves oven for cooking food. Microwaves के uh, को you know यूज़ करने के लिए जो बर्तन यूज़ किए जाते हैं वो किसके बने होते हैं, मेलामाइन के ही बने होते हैं। तो in microwave ovens the heat cooks the food but does not affect the plastic vessel. आपने देखा होगा कि खाना बन जाता है माइक्रोवेव में, लेकिन आप बोल सकते हो कि जो बर्तन हम यूज़ करते हैं माइक्रोवेव को बनाने के लिए उसमें जो है ना कोई असर नहीं पड़ता है। फिर मेलामाइन के बने हुए कुछ अनब्रेकेबल किचन वेयर्स हैं, कितना भी ज़ोर से पटक लो ये नहीं टूटते हैं, कहने को प्लास्टिक के बने लेकिन टूटते नहीं हैं, है ना। और इस तरह की फ्लोर टाइल्स में भी मेलामा बनाने के लिए मेलामाइन को यूज़ किया जाता है। फिर इसके बाद में लास्ट क्या हमारा आया है टाइप का प्लास्टिक, टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन हम बोलते हैं कि स्पेशल टाइप का प्लास्टिक है जो कि पानी और ऑयल को जो है अपने ऊपर चिपकने नहीं देता है। अब आप खुद ही समझ लो कि अगर ऑयल और पानी प्लास्टिक के ऊपर नहीं चिपक रहा है तो ऐसे प्लास्टिक को हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं। आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा कि नॉन स्टिक बर्तन, है ना, आपके पास नॉन स्टिक पैन्स होते हैं, नॉन स्टिक कढ़ाई होती है। नॉन स्टिक मतलब क्या, ऐसे बर्तन या ऐसी कढ़ाई या ऐसे पैन्स जिसमें कि खाना जो है चिपकता नहीं है। अगर हम ट्रेडिशनल अपने स्टील या लोहे आयरन के बर्तनों में खाना बनाते हैं तो आपने देखा होगा कि उसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा डलता है। क्यों? क्योंकि अगर हमने तेल की कमी रखी है, अगर आपका जो बर्तन है स्टील वगैरह का वो अच्छी तरीके से you know उसकी ग्रीसिंग नहीं की गई है, अगर वो अच्छी तरीके से you know आप बोल सकते हो कि ऑयली नहीं है, तो उसमें खाना जा कर के चिपक जाता है। तो हमेशा अपने जो ट्रेडिशनल बर्तन होते हैं स्टील वगैरह के बर्तन में खाना बनाने के लिए तेल ज़्यादा लगता है। वहीं हमारे पास होते हैं कुछ ऐसे यूटेंसिल्स जिसमें कि एक से दो बूंद जो है ना आप ऑयल डालोगे और उसी में खाना बन जाता है। क्यों? क्योंकि खाना जो है वो उसमें चिपकता नहीं है, जिसको हम कहते हैं नॉन स्टिक बर्तन। तो वो नॉन स्टिक कैसे हो पाते हैं? बेसिकली नॉन स्टिक ऐसे हो पाते हैं, उनके ऊपर टेफ्लॉन की कोटिंग कर दी जाती है, प्लास्टिक की कोटिंग, टेफ्लॉन प्लास्टिक की कोटिंग की जाती है। तो टेफ्लॉन के कारण क्या होता है, जब आप उसके ऊपर एक दो ड्रॉप्स डालते हो ऑयल की तो वो जाके चिपकती नहीं है, है ना, ऑयल और पानी से रेजिस्टेंट होता है। तो आपका जो खाना है वो पूरा खाना जो भी है आपका उसी में जाकर के तेल बैठ जाता है और खाना चिपकता नहीं है आपका। तो oil and water do not stick on Teflon plastic because it has a slippery surface, काफ़ी स्लिपरी और स्मूथ सरफेस होता है। Teflon also withstands high temperature. भाई जब भी आप किसी चीज़ को खाना मतलब खाना बनाते हो तो टेम्परेचर तो उसका ज़्यादा पहुंच ही जाता होगा। अब आप अगर आपके पास एक ऐसा प्लास्टिक है जो कि ऑयल और पानी को चिपकाता नहीं, जिसके ऊपर हम बोलते हैं कि खाना चिपकता नहीं है, तो आपने सोचा कि उसको हम बर्तन को बनाने को यूज़ कर लेते हैं, लेकिन अगर वो हाई टेम्परेचर को टॉलरेट ही नहीं कर पाया तो क्या होगा, खाना जब आप बनाओगे तो साथ में बर्तन की जो कोटिंग है वो भी पिघल करके खाने में मिक्स हो जाएगी, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो टेफ्लॉन की अच्छी बात ये भी होती है कि हाई टेम्परेचर को ये झेल जाता है। Teflon is used in giving non stick coating on cookwares like non stick fry frying pans वगैरह। Teflon is also use for making sole plate या bottoms of the electric irons.
आपने देखा होगा जो इलेक्ट्रिक आयन्स होती है, देखो आपको एक इमेज दिखाई दे रही होगी कि आपका फ्राइंग पैन है और उसके ऊपर आपको जो ग्रे कोटिंग दिख रही है किसकी है, टेफ्लॉन की ही है। अब टेफ्लॉन के ऊपर अगर आप इस तरह से पानी डालोगे, ऑयल डालोगे तो होगा क्या कि ये ऊपर ही ऊपर रहेगा, चिपकता नहीं है, ठीक है। फिर इसके बाद में आपने देखा होगा कि जो हमारी इलेक्ट्रिक आयन्स होती हैं जिससे हम प्रेस वगैरह करते हैं, उसकी जो सोल प्लेट होती है, सोल प्लेट पे भी आपको एक ग्रे कलर की जो है काफ़ी स्मूथ एक कोटिंग आपको दिखाई देती है। ये कोटिंग भी किसकी होती है, टेफ्लॉन की ही बनी होती है। भाई आपकी जो इलेक्ट्रिक आयन है इस, ये, इसका भी टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है ना, जब तक आप टेम्परेचर नहीं बढ़ाओगे तब तक आपके जो कपड़े हैं वो आयन नहीं हो पाएंगे। तो बेसिकली यहाँ पे टेफ्लॉन की कोटिंग क्यों की जाती है, क्योंकि जितने स्मूथली आयन आपके कपड़ों पे ग्लाइड करेगी उतना जो स्लाइड करेगी उतना जो है ना अच्छा होगा। भाई अगर आपके पास एक ऐसी इलेक्ट्रिक आयन है जो कि जो है ना बिल्कुल आपके कपड़े के ऊपर रगड़ रही है, तो रगड़ने से क्या होगा, कपड़े के फटने के चांसेस होंगे। तो हम इलेक्ट्रिक आयन का जो सोल प्लेट है, ठीक है, इसका जो बॉटम है वो इतना स्मूथ बनाते हैं कि बहुत आसानी से जो है ना इलेक्ट्रिक आयन कपड़ों के ऊपर जो है ना स्लाइड करे। तो इसलिए हम बोलते हैं कि टेफ्लॉन की कोटिंग कर दी जाती है कि टेफ्लॉन जो है ना काफ़ी स्मूथ कर देता है। अगर आपके जो कुकिंग के जो बर्तन होते हैं वो भी देखो कितने सॉफ्ट होते हैं, इलेक्ट्रिक आयन की जो सोल प्लेट है वो भी देखो कितनी सॉफ्ट होती है। क्यों होती है? क्योंकि टेफ्लॉन के कारण होती है ना। और टेफ्लॉन हम बोलते हैं कि हाई टेम्परेचर को झेल भी जाता है, इसीलिए इलेक्ट्रिक आयन और बन, बर्तन को बनाने में उसको हम यूज़ कर सकते हैं। फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि plastics are used extensively in the health care industry. Health care industries में भी plastics को जो है यूज़ किया जाता है। कैसे? बेसिकली uh, टैबलेट्स के जो पत्ते होते हैं, है ना, सिरिंज वगैरह जो होती है, और डॉक्टर्स के जो ग्लव्स होते हैं जिसको पहन के वो ऑपरेशन वगैरह करते हैं, वो सब किसके बने होते हैं, प्लास्टिक के ही बने होते हैं। इनफैक्ट आजकल तो मेडिकल साइंस ने इतनी ज़्यादा you know आप बोल सकते हो कि प्रोग्रेस कर ली है कि घाव को you know बंद करने के लिए, वो उनको स्टिच करने के लिए जो स्टिचेस यूज़ किए जाते हैं, जो थ्रेड यूज़ किया जाता है, है ना, आपने सुना होगा कि उसको टाँके आए हैं, तो टाँके मतलब क्या, बेसिकली थ्रेड से जगह को आप बोलते हो कि सिल दिया जाता है। तो जो थ्रेड बनाए जाते हैं, जो थ्रेड से स्टिचेस लगाए जाते हैं, वो थ्रेड भी किसका बना होता है, प्लास्टिक का ही बना होता है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि हम अपने घरों में केवल बर्तनों में यूज़ कर रहे हैं प्लास्टिक, मेडिकल फील्ड में भी plastics का यूज़ होता ही है, है ना। और बहुत सारे कुछ और भी मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह होते हैं जहाँ पे प्लास्टिक का यूज़ किया जाता है। तो आज के सेशन में हमने प्लास्टिक के बारे में समझा, प्लास्टिक के टाइप्स के बारे में समझा, है ना। अलग अलग टाइप्स की हमने बात करी, टेफ्लॉन की, मेलामाइन की, बैकेलाइट की, पीवीसी की और पॉलीथीन की। ये सारे टाइप्स हो गए, ये सब आपकी एनसीईआरटी में गिवन है। सबके बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया, कौन कैसा क्या होता है, क्या उसकी स्पेशलिटीज़ है और कहाँ कहाँ उसको यूज़ किया जाता है। अब खास बात ये है कि आखिर हमको, जैसे कि हमने देखा कि कुछ plastics ऐसे होते हैं जिनको आसानी से जो है ना, हीट करो मेल्ट हो जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे, है ना, फिर हार्ड हो जाएंगे, फिर मेल्ट करो फिर हार्ड हो जाएंगे, ये सब चलता रहता है ना। ऐसा क्यों होता है? प्लस ये जो आपको डिफरेंट टाइप्स के plastics दिखाई दे रहे हैं, डिफरेंट वेराइटीज़ जो आपको plastics दिखाई दे रही हैं, आखिर ये क्यों दिखाई दे रही हैं, ऐसा क्या है? हैं तो सभी plastics, टेफ्लॉन भी प्लास्टिक है, बेकालाइट भी प्लास्टिक है, मेलामाइन भी प्लास्टिक है, लेकिन आखिर ये अलग-अलग वेराइटीज़ plastics की आ ही क्यों रही है, कहाँ फ़र्क हो रहा है इन सभी में? तो ये हम पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो ऑफिशियल Website है magnetbrains.com, उसे विजिट कर लीजिएगा, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं प्रॉपरली playlist में अरेंज, और सभी टॉपिक्स के वहाँ पे आपको होते हैं नोट्स भी available. So do visit our official website magnetbrains.com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.